92.7 Big FM पर मैं हूं अधुरिमा निगम और मेरे साथ है सचिन पिल्गाउंकर और उनसे जानेंगे उनकी जिन्दगी के कुछ रुमांटिक पनने और कुछ पनने जिन्दगी के अब तक आपके फिल्मों में हेरोइन्स कभी आपकी मा, कभी बहन, भाबी, दीदी ये बनती थे पर अब आप हीरो थे और वो आपकी रुमांटिक लीड तो किस तरह से आपने खुद को इस ने अफतार में ढाला? Did you enjoy the feeling of growing up as a man? Of course, I still enjoy it. And उसके साथ साथ में एक चीज़ क्याना चाहूँगा, मदू तुम तो मेरी छूटी बहन हो, इसलिए तुम शायद इतना समझ नहीं पाओगी इस चीज़ को. मेरी personality बोलीजिए, जिस तरह से बगवान ने मुझे बनाया है, बचपन ही से लड़कियों ने मुझे बहुत पसंद किया. मैंने देखा है, आज भी देखती हूँ. जी, और मेरे इदगिर्द लड़कियां काफी रही है, बचपन से. रही है मत बोले, रहती हैं. आज कहूंगा तो शायद किसी को अच्छा ना लगे, फखात करके तुमारी बाबी को. लेकिन जी, हाँ, पैदाइश जो है मेरी वो जनमाष्टमी की है. इस सम्स इट ओफ. मेरे फादर को जो पता चला के मेरी माने बेटे को जरम दिया है, और सुबह सुबह उने बापता चला के अरली मौनिंग जो है, डिलिवरी होई थी, तो वो टैक्सी में पैटके, गिरिगाम जाना चाहरे थे, मुझे देखने के लिए, और उनको ट्राफिक बहुत मिला क्योंकि रास्ता भर जो था, वो जैम था, सब लोग नाच रहते गोपियां बहुत जादा रही है, प्यार करने वाली गोपियां, दिलो जान से प्यार करती है, इसी को आगे बढ़ाते हुए पूछूंगी, कि जब दो खुबसूरत यंग इंडिविजिल साथ में काम करते हैं, तो कुछ-कुछ होना जायस भी बनता है, तो ऐसे कोई ऐसा उन दिनों का कोई रोमेंटिक पन्ना, काम करते वक्त, किसी के साथ कुछ? जी-जी, बहुत जादा नैचरल सी बात है ये, मुझे में एक आदत है, अच्छी कहो बुरी कहो, मुझे अच्छाईया पहले दिन नजर आती है, I am a very optimistic person, मैं पैसिमिस्टिक नहीं हूँ बिलकुन, उस वक्त जितनी हिरोइन्स के साथ में काम किया, सब के साथ बहुत अच् रहा, give and take बहुत अच्छा रहा, लेकिन एक ऐसी शख्स, जिनका मैं नाम जरूर लेना चाहूँगा, जिनके साथ बहुत ही अलग किसम का रिपो, एक बहुत अलग किसम का रिस्पेक्ट जो अभी तक है, और एक अलग किसम का प्यार हुआ, उनका नाम है सारी का, आज भी हम हम दोनों को, हम दोनों एक दूसरे को बहुत जादा रिस्पेक्ट करते हैं, ठीक है, कुछ-कुछ चीज़ें जिंदेगी में होती हैं, जो नहीं बन पाती हैं, लेकिन इसका मतलब यह नहीं कि हम उन खुशी के पलों को भूल जाएं, हम उन पलों को भूल जाएं, जिसमें जिन में हमने एक दूसरे का बहुत आदर किया हो, तो वो चीज़ जो है, वो कड़वाट कभी नहीं लाती, ना दिमाग में, ना दिल में, ज्यादातर लोग इसी बात को समझ नहीं पाते हैं, जी, और ये बात तुम्हारी भावी को भी बहुत अच्छी तरह पता है, इसका खुलासा मैंने अपनी किताब में भी किया है, मैं समझता हूँ कि अगर कोई चीज खुबसूरत हो, अगर कोई चीज अच्छी हो, तो उसे कहना या अपनाना, कोई बुरी बात नहीं है, ये तो आपके honesty है, you're being truthful, हाँ, और I'm not guilty, मैंने कोई खराब बात नहीं की, या मैंने किसी situation को खराब करने के कभी कोशिश ही नहीं की, तो मैं क्यों ना कहूं, you know, you understand what I'm talking about, तो वैसा है, जो उनके साथ महसूस हुआ था, वो फिर बाकी heroines के साथ में महसूस नहीं हुआ, क्योंकि honesty थी, लेकिन जब चीजें नहीं बनी, तब उसको भी अपना लिया, कि नहीं ब इतली इन बातों को आगे भणाते हुए सचिन जी से ही जानेंगे उनके दिल से जुड़े कुछ और रिष्टू को, सुनते रहिए कुछ पनने जिंदेगी की मेरे यानी मधुरे माने गम के साथ सिर्फ 92.7 पिग एफेम पर